Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी सुबह का टाइम है, अभी सुबह का जो है चल रहा है सफाई अभियान मेरे घर को साफ़ करने का। तो पूरे घर में झाड़ू लगाने के बाद डस्टिंग वगैरह कर ली है मैंने। फिर बारी आती है पूरे घर में मॉपिंग करने की। ये video है मंगलवार की सुबह का। तो आपको मैं बता दूँ कि शुक्रवार के शाम को अचानक से मैं चली गई थी दिल्ली। दिल्ली गई थी इसलिए आपको पता है ना, मेरी दीदी आई थी यहाँ पे, तो बस दीदी को छोड़ने के लिए हम लोग दिल्ली चले गए थे और इतना सब कुछ इतना जल्दबाजी में हुआ। हस्बैंड ऑफिस से आए रात को, मतलब वही सात बजे के समथिंग हस्बैंड आए थे। आते ही मतलब उन्होंने, मैं आपको बता दूँ, पानी तक नहीं पिया था। तो अचानक से ही हमारा प्लान बन गया कि दिल्ली जाने का। दिल्ली हमें जाना था फ्राइडे के फ्राइडे के सुबह जाना था, पर हम थर्सडे शाम को चले गए थे यहाँ से। और सब कुछ इतनी जल्दबाजी में हुआ, मैं कोई video नहीं बना पाई। मैं दिल्ली गई, मैं दो से तीन दिन वहाँ पे रही हूँ, कोई video मैंने वहाँ पे शूट नहीं करा क्योंकि रही तो थी तीन दिन, पर तीन दिन इतने ज़्यादा भागदौड़ में निकले थे कि बस क्या बताऊँ। क्योंकि दिल्ली जाके क्या होता है ना, एक दो दिन के लिए जाते हैं तो कई जगह जाना पड़ता है। जैसे सारे रिलेटिव जो है सब लोग दिल्ली में रहते हैं, तो मुझे अपने नंद के घर जाना था, उनके घर हम गए थे एक दिन, शाम को गए थे, दूसरे दिन मॉर्निंग में वहाँ से आए थे और उसके बाद अपने मायके आई थी। तो मायके में भी मतलब तसल्ली से मैं एक रात दिन पूरा नहीं रह पाई, बस ऐसी ही रही। शुक्रवार के शाम को हम लोग अपने नंद के वहाँ चले गए थे और शनिवार के आफ्टरनून में हम वहाँ से आए हैं। आफ्टरनून में आने के बाद बस शनिवार के रात को हम रहे थे और संडे मॉर्निंग में हम लोग आ गए थे देहरादून। तो इस बीच में मैंने कोई video नहीं बनाया है। आप लोग मेरे से बोल भी रहे थे कि दीदी आपकी दीदी तो चली गई है, आप video इतना लेट क्यों डाल रहे हो। तो बस थोड़ा सा video मेरा लेट चल रहा था, उसके लिए सॉरी, क्योंकि जब दीदी लोग यहाँ आए थे ना तो मैं वीडियोस तो बना ले रही थी क्योंकि हर चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। एक दिन में मेरी दो दो video बन जाती थी, पर फिर वही होता है एक दिन में दो video मैं अपलोड नहीं कर सकती, तो इस वजह से video मेरा थोड़ा सा लेट चल रहा था। अब आपको फ्रेश फ्रेश सी video देखने को मिलेंगी, अब आपको लेट video देखने को नहीं मिलेंगी। तो देखिए जी, यहाँ पे आई अपने घर पे और यहाँ पे जब हम आए थे संडे को, संडे को तो मैंने कुछ भी काम नहीं करा क्योंकि गाड़ी में जैसे ही हम बैठे देहरादून आने के लिए, वही होता है, इतना ज़्यादा मुझे बुरा लग रहा था, दीदी उनकी इतनी याद आ रही थी ना, तो बस मेरा मन बिल्कुल ख़राब हो गया था। मेरी छोटी वाली सिस्टर है सोनी, वो भी आ गई थी हमसे मिलने के लिए। तो वही होता है, जब फैमिली को छोड़ के इस तरीके से मायके से आओ ना तो बहुत बुरा लगता है। और मायका तो है ही ऐसी चीज़ कि जहाँ से आने में कभी ऐसा नहीं होता कि बेटी को बुरा ना लगे और उसके आंसू ना निकले जब वहाँ से विदाई होती है। तो देखिए यहाँ पे आई मैं और हर जगह पे ना फ्राइडे की शाम को शायद हर जगह पर आंधी तूफ़ान आया था।
तो दिल्ली में भी उस दिन आधी तूफ़ान था, देहरादून कब आया मुझे नहीं पता तूफ़ान। मेरी बालकनी का इतना बुरा हाल हो रखा था मतलब इतना किरकिरा हो रखा था पूरी बालकनी। बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी हो रखी थी और बंदर यहाँ पे इतने हैं, मेरे दो गमले तोड़ रखे थे तो बालकनी को देख के तो सच में मुझे रोना आ रहा था। कैसे मैं अपने गमले वगैरह समेटूँ, कैसे मैं सारी सफ़ाई करूँ। तो शाम को कुछ नहीं करा मैंने, मॉर्निंग में जो है फिर मैं अपने काम पे लगी। तो यहाँ पे जब मैंने मॉर्निंग में शुरुआत करी ना, मैंने मंडे को मतलब मैंने साफ़ सफ़ाई तो कर दी थी, पर मैंने ना इतनी डीपली क्लीनिंग नहीं करी क्योंकि मेरा मन बहुत ज़्यादा उदास था। मंडे के दिन पूरा दिन निकल गया, मैंने कुछ भी काम दिल से नहीं करा। फिर मंगलवार के दिन सोचे चलिए करना तो है ही, अपने घर को गंदा भी मैं नहीं देख सकती, तो बस लग गई थी अपनी कमर तोड़ वाली सफ़ाई में। गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही थी इस टाइम पर और ये कुछ बर्तन थे हमारे घर में, जैसे किचन के बर्तन होते हैं ना, जो एक्स्ट्रा होते हैं, जो कभी कभार यूज़ होते हैं, जैसे डिनर सेट वगैरह हो गया, और बाकी जो बर्तन होते हैं जो कि कम यूज़ होते हैं, उनको मैंने अलमारी के अंदर रखा हुआ था, जो मेरे वॉल पे पूरी सेट है ना अलमीरा, उसमें। तो फिर कपड़े रखने की ना बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। फिर मैंने सोचा इनको अलमारी से हटा के क्यों ना मैं किचन में ही ऊपर सेट कर दूँ। देखने में ना इस तरीके से थोड़ा बुरे से लगते हैं, देखने में अच्छे नहीं लगते, पर अच्छा लगे चाहे ना लगे। अब किचन का सामान मैं सोचूँ ना किचन में ही रखूँ, क्योंकि किचन में भी थोड़ा स्पेस है ऊपर, तो यहाँ मैं रख सकती हूँ। और घर में और सामान इतना ज़्यादा है कि सारी चीज़ों को रखने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। किचन को सेट करा, ये जो बड़ा वाला बॉक्स है ये तो किचन में नहीं आ पाया, फिर मैंने इसको कहीं और अरेंज कर दिया था। और जो भी बिस्तर वगैरह एक्स्ट्रा था निकला हुआ, जैसे घर में मेहमान आए थे तो बिस्तर वगैरह जो एक्स्ट्रा निकला हुआ था उसको मैं अभी बेड में डाल दूँगी। मॉर्निंग में मैंने इनको थोड़ा देर की धूप दिखा दी थी, अभी मैं इनको संभाल दूँगी। इस टाइम पे ये इतने गर्म हो रखे थे, मैंने एक बालकनी की साफ़ सफाई करी, उसके बाद मैंने इनको बाहर डाल दिया था थोड़ा देर सूखने के लिए। और पूरा घर मैंने आज अपना अच्छे से साफ़ कर लिया है। घर को अगर आप एक दिन अच्छे से क्लीन कर लेते हैं ना, तो पूरे हफ्ते भर की टेंशन आपकी ख़त्म हो जाती है। घर है चाहे किचन है चाहे आपका बाथरूम वगैरह है, अगर आपने एक दिन उसको अच्छे से दे दिया तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती। अभी आप गर्मियाँ ही ले लीजिए, गर्मियाँ इतनी ज़्यादा हैं तो अगर आपके घर में फर्नीचर वगैरह इस तरीके का है कि आप घर की धुलाई कर सके, तो मैं तो आपसे कहूँगी कि आप हफ्ते में एक बार कम से कम अपने पूरे घर की धुलाई ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि गर्मियों में ना हवा इतनी तेज़ होती है कि पूरे घर में धूल धूल हो जाती है। तो मेरे पास धुलाई करने का ऑप्शन नहीं होता है घर का, क्योंकि फर्नीचर वगैरह ऐसा है, मेरा डबल बेड है, इसके नीचे अगर पानी घुस जाएगा तो फिर सफाई करने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे क्या है ना, पानी का बिल्कुल सोर्स जो है बिल्कुल उल्टा जाता है, बालकनी की तरफ को नहीं जाता, सारा पानी का सोर्स जो जाता है वो जाता है मंदिर वाले रूम के बेड के नीचे।
और ये जो डबल बेड है, इसके कोने पे पूरा पानी फंस जाता है तो फिर वहाँ से फिर ना मुझे निकालने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। अगर आपके घर में ऐसा नहीं है तो मैं आपसे कहूँगी कि आप एक बार हफ़्ते में धुलाई ज़रूर कर लीजिए। और डस्टिंग तो ऐसा है कि आप ज़रूरी नहीं है आपको मॉर्निंग में ही डस्टिंग करनी है। आपको दिन में जैसे काम निपटा के या फिर शाम के टाइम आपको जब भी टाइम लगे, आप अपने घर में डस्टिंग कर सकते हैं। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, मैं सुबह ही करना है, ऐसा ज़रूरी नहीं है क्योंकि सुबह के टाइम ना ऑलरेडी बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो अगर आपने शाम के टाइम ही अपने सोफ़ा वगैरह की डस्टिंग कर ली, जब आप खाली बैठ रखे हैं तो डस्टिंग कर लीजिए। तो उससे क्या होगा ना, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत अपने घर को देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चाहे कोई कभी भी आपके घर में आ जाए, आपका घर हमेशा साफ़ सुथरा रहेगा। क्योंकि घर अगर गंदा रहता है तो एक हाउस वाइफ को टेंशन लगा रहता है कि घर में अगर कोई आ गया तो फिर क्या सोचेगा हमारे बारे में। तो आपको ये सारा टेंशन नहीं होगा अगर आपने अपने घर को टाइम दे दिया, कभी भी टाइम दे दीजिए, ज़रूरी नहीं है कि आपको सुबह ही सब कुछ करना है। अभी जैसे गर्मियाँ ज़्यादा हैं तो मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ मशीन वगैरह मैं शाम को लगाऊँ या फिर धूप जब जब बालकनी से चली जाती है तभी मैं मशीन लगाती हूँ, क्योंकि मेरी बालकनी में मॉर्निंग में साढ़े पाँच छः बजे से धूप आ जाती है आसानी से तो फिर दस ग्यारह बजे तक धूप आराम से चली भी जाती है। तो मैं कोशिश वही करती हूँ जब धूप चली जाए तभी मैं अपनी मशीन लगाऊँ। अभी ग्यारह बजे का ये टाइम होगा शायद, आज काम करने में मुझे थोड़ा सा लेट हो गया था क्योंकि पूरे घर को मैंने आज बहुत अच्छे से साफ़ करा है। झाड़ू लगाने में ही मुझे बहुत टाइम लग गया था। उसके बाद जो डस्टिंग करी है, डस्टिंग में सबसे ज़्यादा टाइम लग गया था क्योंकि पूरे फर्नीचर में इतनी धूल हो रखी थी, तो मैंने कॉलिन से सारा clean करा अच्छे से। तो अब क्या होगा ना, कल मुझे क्लीनिंग में जैसे मैं अपनी झाड़ू पोछा करूँगी तो कल मुझे डस्टिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आज मैंने बहुत अच्छे से डस्टिंग कर रखी है। तो उसके बाद अगर आप एक दो दिन स्किप भी कर देंगे ना डस्टिंग को, तो इतनी ज़रूरत डस्टिंग की नहीं होती है। तो फिर मैंने मशीन लगा दी थी, वैसे मैं शाम को ज़्यादा लगाती हूँ, पर आज कपड़े इतने ज़्यादा थे, हम लोग दिल्ली गए थे और साथ में जब हम गए थे, क्योंकि होता है ना जल्दबाजी में फिर सारे कपड़े इधर से उधर सब फेंक के ऐसे ही चले गए थे, तो मैंने सारा डस्टिंग वगैरह करी है आज अच्छे से। उसके बाद मैंने आज अपनी जो है बेडशीट वगैरह भी चेंज करनी थी, तो बेडशीट तो मैंने फिर छोड़ दी थी, बेडशीट मैंने चेंज नहीं करी, क्योंकि हमें कोशिश हमेशा यही करनी चाहिए जब हमारे पास कपड़े धुलने के लिए ज़्यादा होते हैं तो उस दिन आप बेडशीट वगैरह को स्किप कर दो अगर आपके पास और कपड़े हैं, क्योंकि फिर बेडशीट वगैरह भी हो जाती है ना तो फिर आफत आ जाती है। एक तो गर्मियों में नहाने के बाद काम करने का मन इतना करता नहीं है, तो फिर मैंने क्या करा, मशीन लगा के मैं नहाने चली गई थी। अभी कपड़े भी धुलते रहेंगे, साथ में मैं कपड़ों को स्लॉट उनका चेंज करना पड़ता है, सारे कपड़े एक बार में नहीं आते हैं। अभी हो रहा है मेरा नाश्ता, अभी साढ़े ग्यारह या बारह बजे का ये टाइम होगा। रोटी वगैरह मैंने नाश्ते में नहीं खाई थी क्योंकि लेट हो गया था और मन भी नहीं करता आजकल इतनी गर्मियों में ना रोटी सब्जी खाने का मन करता है, ठंडा ठंडा सा फ्रूट या फिर लस्सी वगैरह मिल जाए तो फिर अच्छा लगता है।
यहाँ पे मैंने अपने लिए वाटरमेलन काट रखा था। वाटरमेलन मैं बैठ के अभी नहीं खाऊँगी क्योंकि किचन में आई थी, अभी एकदम नहा के आई हूँ ना तो अभी बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं लग रही थी। तो मैं क्या करती हूँ ना, जब कम कम गर्मी लगती है एकदम नहाने के बाद तुरंत हमें गर्मी इतनी महसूस नहीं होती है। तो मैं क्या करती हूँ, जो भी अपना किचन का काम होता है उसको थोड़ा निपटा लेती हूँ। तो मैंने अपने लिए फ्रूट कट करे थे, सोचा साथ के साथ ना मैं खाना भी बना दूँ। चावल मैंने चढ़ा दिए हैं, साथ में मैं कढ़ी बनाने वाली हूँ। हम जब आए थे ना तो मैंने रात को उस दिन भी कढ़ी चावल ही बनाया था, क्योंकि कहीं से आने के बाद गर्मियों में खासकर रोटी खाने का मन बिल्कुल नहीं करता है। तो वो कढ़ी फ्रिज में रखी हुई थी, कढ़ी इतनी जल्दी फ्रिज में रख के ख़राब होती नहीं है। तो मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा पतली पतली सी मैं कढ़ी बना दूँगी, क्योंकि उसमें ना मिर्ची बहुत ज़्यादा हो गई थी तो बच्चे उसको खा नहीं पाएँगे, तो मैं उसी में ही इसको बाद में मिक्स कर दूँगी। तो हमारे लंच के लिए ये हो जाएगा, बहुत ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़ा सा मलाई रखी हुई थी फ्रिज में, बिल्कुल ज़रा सा थी, बहुत ज़्यादा नहीं थी, तो मैंने छोटे से बाउल में ही रखी थी। दो तीन दिन में हम लोग आए उससे पहले की ये मलाई है। तो आजकल जैसे गर्मियों में ना अगर आप लोग घी बनाने के लिए मलाई फ्रिज में इकट्ठा करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा दिन रखने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि डर लगा रहता है ख़राब ना हो जाए, फिर उसमें स्मेल आती है अगर मलाई में ना, तो वो स्मेल इतनी गंदी आती है कि आप फिर उसका घी भी नहीं खा सकते हो। तो मैं तो थोड़ा थोड़ा भी होता है तो उसको बना देती हूँ ताकि आ, मलाई मेरी बर्बाद ना हो और फिर उसमें स्मेल आ जाती है तो वो गंदा ख़राब ना हो जाए। तो इसलिए एक तरफ मैंने कढ़ी चढ़ा रखी है, दूसरी तरफ मैं अपना नाश्ता कर रही हूँ, तीसरी तरफ मैं यहाँ पे जल्दी से यहाँ मलाई से मक्खन भी निकाल के रख दूँगी। और बिल्कुल सेकंड लगे होंगे मुझे, बहुत जल्दी मक्खन निकल के तैयार हो गया था। मॉर्निंग में ही मैंने मलाई को निकाल दिया था फ्रिज में से और जो इसमें जो भी बर्फ़ वगैरह जमी थी वो बहुत जल्दी पिघल गई थी, क्योंकि बाहर का मौसम अभी गर्म है ना इसलिए। और देखिए मेरा पूरा घर एकदम साफ़ सुथरा हो गया है, कहीं पर भी आपको ज़रा सा भी धूल नहीं दिखेगी। पूरे घर की मैंने बहुत अच्छे से डस्टिंग करी है। कॉलिन से अगर आप अच्छे से डस्टिंग कर लेते हैं ना तो घर में एकदम चमक आ जाती है। मेरे से कोई बोल भी रहा था कि दीदी आप ना अपना मॉर्निंग House cleaning का प्रॉपर video बनाओ, तो किसको किसको मेरा मॉर्निंग House cleaning का प्रॉपर video देखना है जिसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि पहले मेरा घर कैसा था, सफाई के बाद मेरा घर कैसा दिखता है। अगर आपको उस टॉपिक में video चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर इस टॉपिक में आपके लिए video बनाऊंगी। प्रॉपर क्लीनिंग का होगा उसमें, साफ़ सफाई सब कुछ, जो भी डस्टिंग होती है, झाड़ू पोछा, कैसा मेरा घर जब मेरे हस्बैंड और बच्चे जाते हैं कैसा तब होता है, कैसा मैं साफ़ करने के बाद उसको कर देती हूँ। तो देखिए जी, नाश्ता करने के बाद मैं अपने थोड़ी देर मैंने अपने video का काम करा है, उसमें भी मुझे एक घंटा डेढ़ घंटा आराम से लग जाता है। वॉइस ओवर फिर एडिटिंग वगैरह, मतलब एडिटिंग मैं कर देती हूँ, वॉइस ओवर थंबनेल बनाना और वो सारी चीज़ों में भी एक डेढ़ घंटा आराम से लग जाता है। तो फिर उसके बाद मैं बच्चों को लेने चली गई थी, बच्चों को स्कूल से लेके आई हूँ।
अभी यहाँ पे ना मेरे पास काफ़ी टाइम पहले से ही ये साबुत धनिया रखा हुआ था तो इस धनिया को मुझे पीसना था। सुबह आज मैंने इसको भी धूप दिखा दी थी, क्योंकि क्या होता है ना, अगर हम इसको नहीं करेंगे तो ये कभी इस बर्तन से उस बर्तन में जाता है, कभी उस बर्तन से इस बर्तन में जाता है तो ये इधर उधर भी घूमता रहता है। तो अगर इस तरीके से हम रखे रहते हैं, ये इसको ना मैं कब से पीसने की सोची हूँ, तब से मेरी दीदी लोग आ रखे हैं यहाँ पे। तो वही होता है आजकल आजकल में ना मन ही नहीं कर रहा था जब सब लोग साथ में होते हैं काम करने का। तो आज तो मैंने ठान ली थी, आज तो मैं इसको पीस के ही रहूँगी क्योंकि बहुत हो गई लापरवाही। कभी इधर रख रही हूँ, कभी उधर रख रही हूँ, कितनी बार तो उतने दिन से मैंने इसको धूप ही दिखा दी है कि आज पीसूँगी आज पीसूँगी करके, पर मुहूर्त नहीं निकल पा रहा था। अभी दीदी लोग भी नहीं थे ना, घर में इतना बुरा लग रहा था और जो है टाइम भी पास नहीं हो रहा था मेरा, तो सोचा चलिए इसको भी पीस लेते हैं। कढ़ी चावल बनके बिल्कुल तैयार हो गया था। कढ़ी चावल तो मैंने बारह बजे ही बना दिया था। लंच हम वही करते हैं दो ढाई बजे तक। एक बजे अक्रिस आता है और वन फोर्टी फाइव पे बिट्टू की छुट्टी होती है, तो दोनों को लेने के लिए भी मुझे अलग अलग जाना पड़ता है। साथ में फिर बिट्टू आती है, नहाती है, दो ढाई आराम से घर आते आते दो दस ऐसे हो जाते हैं। वो नहाती धोती है तो दो मतलब ढाई तो आराम से बज ही जाता है हमें खाना खाते खाते। तो अभी देखिए अक्रिस जब स्कूल से आता है ना, उसको तुरंत लंच चाहिए होता है, वो भूखा मतलब भूख बर्दाश्त नहीं कर सकता बिल्कुल भी। वो तो बोलता है मम्मा आप भैया को लेने भी बाद में जाना, पहले मुझे लंच दे के चले जाओ। फिर मैं नहीं देती हूँ क्योंकि अकेले अकेले खाना खाना मुझे नहीं लगता ठीक है, तो पूरी फैमिली के साथ बच्चे खाए ना तो अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे मैंने दोनों भाई बहन के लिए लंच लगा दिया है, इन दोनों को दे दूँगी लंच करने के लिए। साथ में मुझे थोड़ा सा कपड़े हैं जो उनकी मुझे मतलब सूखने के लिए डालने हैं, उनको सूखने के लिए मैं डाल दूँगी। और मेरी एक subscriber है ज्योति, कल के video में उनका मेरे पास कमेंट आया था कि दीदी मेरा एक बेटा है और उनका बेटा जब भी वो अपने बेटे के बारे में बताती है ना तो वो थोड़ा सा परेशान रहती है, क्योंकि कई बच्चे होते हैं ना अभी छोटे हैं तो थोड़ा ज़िद्दी होते हैं, तो उनका बेटा भी थोड़ा सा ज़िद्दी है। कल की video में उन्होंने मुझे बहुत बड़ा कमेंट कर रखा है और बहुत रिक्वेस्ट करी थी कि आप इस बारे में ज़रूर बताना। तो देखिए मैं इतनी मुझे नॉलेज तो है नहीं सारी चीज़ों की, फिर भी मैं आपको बता दूं, उनका कमेंट ये था कि मेरा एक बेबी है, वो अब छः साल का हो जाएगा, तो हमें दूसरा बेबी करना चाहिए या नहीं, क्योंकि मेरा बेटा ना बहुत अकेला फील करता है और मेरे हस्बैंड और मैं इस बारे में सोचने को तैयार नहीं है कि दूसरा बेबी हो। बाकी जो सास ससुर होते हैं, मम्मी पापा होते हैं, वो तो हर किसी के चाहते ही है कि एक बेबी और कर लो, हर किसी के मम्मी पापा बोलते हैं। मेरी मम्मी तो मुझे अभी भी बोल देती है कि तू एक बेबी और होने दे, तो माँ बाप का मन नहीं भरता। मैं कहती हूँ हाँ एक और होने देती हूँ। हमेशा मेरी मम्मी आती है यही बोलती है कि एक बेटा और हो जाएगा तेरा, तो हम थोड़ा सा ना जो पुराने लोग होते हैं उन लोगों में होता है बेटे बेटे का, मुझे ऐसा कुछ नहीं है, मेरे दो बच्चे हैं, भगवान इनको हमेशा खुश रखे, बस यही मेरे लिए काफ़ी है।
तो मैं आपको इस बारे में मैं आपको क्या ही बताऊँ, अगर आपका बेटा थोड़ा ज़िद्दी है, अकेला फील करता है तो मैं तो कहूँगी आपको एक बेबी और कर लेना चाहिए, क्योंकि दो भाई बहन होने से भी ना बच्चों में बहुत फ़र्क पड़ता है। बच्चा अकेले कुछ खाने को तैयार नहीं होता। मेरे बच्चों को मैं कुछ भी दे दूँगी ना तो वो अकेले खाने को तैयार नहीं होते, उनको तुरंत अपने दूसरे भाई बहन का ख्याल आता है। बाकी मेरी सोच तो है एक और होना चाहिए। बाकी आपका बजट कितना है, आपके मतलब जो भी महीने की कितने खर्चे हैं, क्या है, वो तो आप, क्योंकि आजकल के ज़माने में एक बच्चे को भी पालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बाकी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं जैसा आपको और आपके हस्बैंड को ठीक लगे, क्योंकि हस्बैंड वाइफ में सबसे पहले डिस्कस होना चाहिए सेकंड बेबी जो भी है उस बारे में, उसके बाद ही हमें अपना प्लान बनाना चाहिए। फ़िलहाल यहाँ पे हम लोग ना केक खा रहे थे, ये मदर्स डे का केक था जो मेरे बच्चों ने मुझे सरप्राइज़ दिया था। और हाँ, अगर आपको मेरा सरप्राइज़ वाला video देखना है, मतलब मेरे बच्चे खुद से ही केक लेके आ गए थे मेरे लिए, मुझे पता भी नहीं था। थोड़ा सा video मैंने शूट करा है, काफ़ी पुराना भी हो गया अब तो, बहुत दिन हो गए हैं। तो आप लोग मुझे कमेंट करना, मैं आपको इस video में मतलब अगली video में ज़रूर दिखा दूंगी कि हमने मदर्स डे कैसे सेलिब्रेट करा था रात को। तो फ़िलहाल जो है अगर आपको video देखना है तो मुझे बताना, मैं अगली video में उसको ऐड ज़रूर कर दूँगी। फ़िलहाल इसी के साथ ही आज की video को मैं यहीं पर एंड करूँगी। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का video पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा video पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई video में, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Bye bye and take care.